पेड़ आप देख रहे होंगे, इस पेड़ से टंगे रहते हैं और नीचे कोई सपोर्ट नहीं है, एक चचरा लगा दिया गया है और उसके तहत इन्होंने अपने छाती पे कलश रोपा है। और इस बाबा के बारे में बता दूं कि ये लगातार चौथी बार ये ऐसे किए हैं। इसके पहले एक बार ये समाधि ले चुके हैं, जिस समाधि में ऊपर से पूरा पैक कर दिया गया था और कोई हवा पानी कुछ भी अंदर नहीं जा रहा था और लगातार दस दिनों के बाद बाबा निकले।
बहुत तो बाबा बोले कि जब हम मिट्टी के अंदर घुस जाएंगे तो आप लोग माटी दे दीजिएगा।
ऊपर से माटी दिया गया।
दिया गया सर, कोई नहीं दिया माटी।
हाँ।
तो फिर मैं माटी दिया।
हाँ।
लोग बोल रहा था जो बाबा को जो माटी देगा बाबा मिट्टी के अंदर मर जाएंगे तो फंसेगा।
हाँ, हाँ।
तो हमने बोला कि हम देंगे, मरेंगे तो मरेंगे लेकिन हम फंस फंसेंगे तो फंसेंगे लेकिन हम बाबा को मिट्टी देंगे। पूरा मिट्टी देकर हमने तोप दिया। उसके बावजूद लोग बोला कि ऐसी करो है, क्या बोलते हैं, हवा छोड़ दो। हम कहेंगे बाबा डुप्लीकेट नहीं काम करते हैं, सात साल से हम जानते हैं बाबा डुप्लीकेट काम नहीं करते हैं, इसलिए।
गांजा जलाया जा रहा है और इसी के तहत बाबा ये देखिए अब गांजा का जो धुआं है वो बाहर निकल रहा है बाबा के शरीर से, नाक से अंदर सेवन कर रहे हैं और इसी के तहत बाबा जीवित रहते हैं सात दिनों से।
बाबा आज सात दिन से बिना खाए हुए ऐसे लटके हुए हैं, बिना खाए पिए हवा पे और छाती पे जई रोपे हैं। ऐसा मैंने आज तक नहीं देखा, कहीं भी नहीं।
कहीं भी नहीं। अब बाबा एक बार पानी में भी डूबे थे।
हाँ, इनार में।
कितने दिन? नवरात्रि का समय चल रहा है, मैं आपको एक ऐसे बाबा से मिलाने वाला हूं जो अपने छाती के ऊपर कलश रोपे हैं, जई रोपे हैं। और ये बाबा सभी बाबाओं से अलग हैं, जितने भी आप कलश देखे होंगे उनसे सबसे अलग है, क्योंकि अन्य लोगों का आपने देखा होगा तो उसमें ये जिक्र किया गया है कि पानी पी के वो नौ दिन जो होता है, दस दिन होता है, कलश रोपे हैं और वो जीवित हैं। लेकिन ये बाबा एक ऐसे बाबा हैं जो कुछ भी नहीं खाते हैं, कुछ भी नहीं पीते हैं और केवल बाबा भोले बाबा का प्रसाद यानी कि गांजा का सेवन करते हैं और वही हवा पीकर बाबा रहते हैं। और लगातार आज सात दिनों से और, और तो और ये जो पेड़ आप देख रहे होंगे, इस पेड़ से टंगे रहते हैं और नीचे कोई सपोर्ट नहीं है, एक चचरा लगा दिया गया है और उसके तहत इन्होंने अपने छाती पे कलश रोपा है। और इस बाबा के बारे में बता दूं कि ये लगातार चौथी बार ये ऐसे किए हैं। इसके पहले एक बार ये समाधि ले चुके हैं, जिस समाधि में ऊपर से पूरा पैक कर दिया गया था और कोई हवा पानी कुछ भी अंदर नहीं जा रहा था और लगातार दस दिनों के बाद बाबा निकले थे। और तो और इस बाबा के बारे में आप और जान लीजिए कि ये बाबा हैं, किसी ने कह दिया कि बाबा गांव में बारिश नहीं हो रहा है तो इन्होंने अन्न पानी छोड़ के पाँच दिन पेड़ पे तपस्या किए थे, पाँच दिन पेड़ों पे रहे थे। उसके बाद इस गांव में बारिश हुई, तब ये बाबा वहां से उतरे। और तो और इनकी एक और हिस्ट्री है कि आगे एक इनार है, उस इनार में सात दिनों तक, सात दिन और सात रात तक ये पानी में रहे थे। और उस पानी में रहने के बाद वो क्या था जी, बारिश नहीं हुआ था, उस समय भी बारिश नहीं हुआ था, तो इन्होंने सात दिन सात रात उस पानी के बीच रहे, तब इस गांव में पानी हुआ, तभी बाबा पानी से बाहर निकले।
बारिश नहीं हुआ, निकल बाहर।
ये खासियत है इस बाबा का। फिर से एक बार तस्वीरों को दिखाइए थोड़ा करीब से, क्योंकि ये पहले लमसम सात फीट के हाइट पे थे। कुछ लोग, कुछ भक्त इनसे दर्शन करना चाहते थे, तभी थोड़ी सी हाइट यानी कि तीन फीट हाइट इनकी नीचे कर दी गई है। और आज सातवां दिन है। हालांकि सभी मूर्ति का आज जो मुंह से चेहरा, माता रानी का जो चेहरा है उसको खोल दिया जाएगा, सभी भक्त दर्शन करेंगे। और ये देख सकते हैं किस तरह से माता रानी का कृपा इन पे है कि ये जई कितना खिल उठा है, जैसे लग रहा है कि ये महीनों दिन का जई है। अब इसी बीच हम बाबा से बात करेंगे कि बाबा ऐसे कैसे कर पाते हैं, किसका शक्ति है बाबा के ऊपर। बाबा सबसे पहले आपन नाम का पड़ी।
गौरी शंकर सिंह लाल बाबा उर्फ लाल बाबा, बाद में नाम पड़ा लाल बाबा।
अच्छा बाबा, ये कैसे कर पाते हैं आप सात दिनों से लगातार यहाँ अभी बिना अन्न पानी के आप हैं?
अन्न पानी का साधना बचपन से रविवार बिना अन्न पानी के करते थे।
हम्म हम्म
रविवार बिना अन्न पानी के करते थे।
हम्म हम्म
साधना बचपन से है। सीट से अभी तक एक मिनट अभी घड़ी से टाइम नहीं लगेगा, मुरी नीचा गोर ऊपर कर लेंगे।
हम्म। हमने सुना है कि आप शीर्षासन भी कर लेते हैं घंटों घंटों।
हाँ, मुरी नीचा गोर ऊपर कर,
आपका उम्र जो है सत्तर साल है, ध्यान से सुनिएगा, बाबा का उम्र सत्तर साल है। और ये शीर्षासन यानी शीर्षासन का मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि इनका सर नीचे और पैर ऊपर रहता है, जैसे रामदेव बाबा करते हैं, और बाबा घंटों घंटों रह जाते हैं, है ना बाबा?
हाँ रह जाते हैं, कहिएगा नहीं उम्र के अनुसार तब तक नहीं पड़ेगा।
हाँ।
दूसरी बात ये कि करवटे लगातार बचपन से आदत है सोने का।
हम्म हम्म
एक महीना भी सोए रह जाएंगे, करवट बदलने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
हम्म हम्म
उस खासियत से मैं साधना शुरू किया।
हम्म
अन्न पानी रविवार का छोड़ते थे, बाद में छोड़ने लगे। यहाँ दो राज चार रोज भोजन नहीं करते थे, रह जाते थे खुशी खुशी।
हम्म हम्म हम्म।
तो रहने लगे हवा के सेवन करके। अभी भी हवा के सेवन पर रह सकते हैं। पढ़ने दे
अच्छा बाबा, ये कैसे हो पाता है, ना आप पानी पीते हैं ना खाना खाते हैं?
कुछ नहीं तो वही ना कहते हैं जोगी बाबा और माता जी का कृपा रहता है।
हम्म।
माता जी का दृश्य सामने देखता रहता हूँ।
तस्वीर है जो, हाँ, माता जी का दर्शन हो, बिल्कुल।
आँख खुला तो माता जी दर्शन में रहे, जिधर इधर ताके तो उधर दुर्गा जी का फोटो लगाए हैं, उधर लगाए हैं,
ये देख सकते हैं माता जी का सीधे तौर पे दो तस्वीरों है, और ये जब भी अपना आंख खोलते हैं तो माता जी का दर्शन करते हैं, और मुझे लगता है कि वहीं से एनर्जी मिलता है आपको।
वहीं से एनर्जी मिलता है।
हम्म। तो बाबा ये कब मतलब आया कि आप इस मतलब तपस्या में लीन होने गए?
दो हज़ार पंद्रह में रेल खंड बड़ी लाइन चालू हुआ, दो दिन पहले आया था।
हम्म।
उसके बाद समाज से कुछ भी मनोभावना दूर हो गया कि समाज सब कोई स्वार्थी है, एक दूसरे को मारता है, डालता है, अपहरण खून केस, पूजा पाठ पर विश्वास किसी का नहीं है।
हम्म। हम्म।
एकांत में आकर अपना साधना करें, यही सना धर्म का प्रचार करें।
हम्म हम्म।
तो लगे जोगी बाबा जगता जोगी बाबा आए, मनोकामना सबका पूर्ण होता है। सात बरस पुराना ये पेड़, बरगद का पेड़ रेलवे से पता लगा है, मिला है, तो सब कोई जानता है। यहाँ बहुत कथा कहानी है। तो सुन,
अच्छा बाबा, हमने ये भी सुना है कि आप कल्याण के लिए, शांति के लिए ये सारा चीज़ करते हैं।
कल्याण शांति वृद्धाश्रम है, अपंग वृद्धाश्रम भी खोले हैं, शिवजाम कराए थे चौबीस घंटे का, बहुत लोग जुटा था, प्रचार करते हैं।
हम्म
इसमें भी प्रचार किए थे कि जो कोई ऐसा व्यक्ति कर देगा उसका बाबा गुलाम बन जाएंगे।
हम्म
तो ऐसा अब भी है, कोई हवा सेवन करके रह जाते हैं हमारे साथ तो उसका गुलाम बन जाएंगे, हम जब तक रहते हैं तब तक।
अच्छा, ये बाबा आप चैलेंज भी कर रहे हैं?
चैलेंज भी है, चैलेंज।
ये बाबा का निश्चित तौर पे एक चैलेंज भी है उन लोगों के लिए जो कलश यात्रा करते हैं या भक्ति करते हैं, उनको बाबा एक ओपन चैलेंज कर रहे हैं। अगर कोई इस तरह का, जैसे बाबा हवा पी के रहते हैं, अगर आप कर दीजिएगा तो बाबा उनका गुलाम बन जाएंगे। हैं बाबा?
गुलाम बन जाएंगे, यही बात लिखे हैं पर्ची में। पूरा सात पंचायत हमारा पड़ता है, मोहम्मदपुर, खैरा, रेवती, थकाम, मझवलिया, बुधसी, आदमी नगर, सात पंचायत के बीच में जोगी बाबा का स्थान है। सब कोई पूजा पाठ यहाँ मानता है, सब कोई जोगी बाबा को खीर भोजन चढ़ाता है। गांजा प्रिय इनका खैनी, इनका प्रसाद है, खीर भोजन खैनी।
गांजा मारे।
कोई पूरा होता है उसके बाद यहाँ लेकर आता है अपना, पहले उसका मनोकामना पूरा होता है। वो ट्रेन वाले भी मनोकामना मांगते हैं, पूरा होता है। दूर दूर के लोग आते हैं यहाँ मनोकामना लेकर प्रसाद चढ़ाने के लिए। हम किसी से कुछ मांगते नहीं हैं, सब कोई अपना देता है।
देखिए अब तस्वीरों में आप देखिए बाबा किस तरह से जिंदा रहते हैं हवा पी के। हवा पीने का कहने का मतलब ये है कि बाबा भोले बाबा का प्रसाद यानी गांजा पी के और बाबा जीवित रहते हैं। और सात दिन हो चुके हैं और बाबा का ये कहना है कि आज के बाद मैं लगातार पंद्रह दिन तक ऐसे रह सकता हूँ। ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा चमत्कार है, शक्ति में, भक्ति में शक्ति है और बाबा का ये विश्वास है माता रानी के ऊपर, जो बाबा इस तरह से देख पा रहे होंगे तस्वीरों में। देखिए ये गांजा जलाया जा रहा है और इसी के तहत बाबा ये देखिए अब गांजा का जो धुआं है वो बाहर निकल रहा है बाबा के शरीर से, नाक से अंदर सेवन कर रहे हैं और इसी के तहत बाबा जीवित रहते हैं सात दिनों से। हाँ, आपने अक्सर ये सुना होगा कि लगातार पंद्रह या बीस दिन के बाद अगर आप अन्न पानी छोड़ दीजिएगा तो आप Non living things, non living body बन जाइएगा। ठीक वैसे ही बाबा आज सातवां दिन, सातवां दिन हम नहीं कहेंगे क्योंकि बाबा एक दो दिन पहले से ये सारा चीज़ छोड़ देते हैं ताकि बाथरूम वाथरूम नहीं लगे, टॉयलेट और जो बाथरूम हो, स्टूल जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में, वो ना लगे, जिसके लिए बाबा दो दिन पहले ही से छोड़ देते हैं।
हाँ हाँ,
हाँ, दो दिन पहले से,
हाँ?
ये सब खुला है। हाँ, दो दिन पहले से अन्न पानी छोड़ देते हैं।
देखिए बाबा, बाबा में अभी कितना एनर्जी है, देखिए अभी बाबा देखिए कैसे कर रहे हैं।
दो दिन पहले से अभी खड़ा भी हो जाता।
बाबा कितना दिन अभी रह जाइएगा?
पंद्रह दिन और बिना अपना अनुभव से ज़्यादा भी रह सकता हूँ, महीना भी रह सकता हूँ।
हम्म। क्या मांग रहे हैं इस बार माता रानी से?
माता रानी से अपना जस मांगते हैं, दुनिया में जस मिले,
हम्म। घर परिवार से कोई नाता है कि नहीं बाबा?
को कुछ नाता नहीं है।
कोई नाता नहीं। आप, हमने सुना है बाबा आप पढ़े लिखे भी हैं बहुत।
मैट्रिक के पास है, नौल किशोर उच्च विद्यालय सिसवा पटना,
अच्छा, मैट्रिक तक पास किए हैं। अच्छा, सिसवा पटना, यानी प- पूर्वी चंपारण से, पूर्वी चंपारण से, गांधी जी के धरती से।
पूर्वी चंपारण। हाँ, वहाँ तीन मंदिर है, तीन मंदिर है वहाँ।
अच्छा बाबा, हैं?
वहाँ मौनी बाबा दुर्गा जी रहती हैं, उनका भोजन पहुँचाते थे, वो पानी पर तैरते थे,
हम्म, हम्म, पानी में भी तैरते हैं आप?
नहीं वो तैरते थे।
अच्छा हाँ।
तो वो दे, सब देख करके जीव को जिज्ञासा पैदा होता था।
हम्म। अच्छा बाबा ये कैसे कर पाते हैं?
बाबा यहाँ सात साल से रहते हैं, सात साल से रहते हैं।
हम्म, हम्म,
सात बार इनका हम सेवा किए हैं, चार बार जई रोपे हैं, गाछ पर चढ़े हैं, बारिश नहीं हो रहा था तो इनार में रहे हैं सात दिन, सात दिन इनार का अंदर रहे हैं, उसके बाद मिट्टी के अंदर रहे हैं।
हम्म, हम्म। कितना दिन? हम्म, हम्म।
जब ये मिट्टी के अंदर घुसे तो बोले कि ए, मिट्टी सब लोग ना रोइए मत बाबा, माया लगता है हमको बहुत।
कि आप भावुक मत होइए, रोइए मत। हाँ भावुक, हाँ हाँ।
तो ए बाबा बोले कि जब हम मिट्टी के अंदर घुस जाएंगे तो आप लोग माटी दे दीजिएगा।
हम्म। ऊपर से माटी दिया गया।
दिया गया सर, कोई नहीं दिया माटी, तो फिर मैं माटी दिया।
हाँ हाँ
लोग बोल रहा था जो बाबा को जो माटी देगा बाबा मिट्टी के अंदर मर जाएंगे तो फंसेगा।
हाँ हाँ।
तो हमने बोला कि हम देंगे, मरेंगे तो मरेंगे लेकिन हम फंस फंसेंगे तो फंसेंगे लेकिन हम बाबा को मिट्टी देंगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
पूरा मिट्टी देकर हमने तोप दिया। उसके बावजूद लोग बोला कि ऐसी करो है, क्या बोलते हैं, हवा छोड़ दो।
हम्म,
हम कहेंगे बाबा डुप्लीकेट नहीं काम करते हैं, सात साल से हम जानते हैं बाबा डुप्लीकेट काम नहीं करते हैं, इसलिए हम मिट्टी देकर वहाँ ईंटा से थोप कर और उसके बाद पानी देकर लिप दिए थे।
हम्म, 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 हम्म,
बाबा के सिर्फ एक चिलम जाने भला जगह था।
हम्म, हम्म।
हाँ, एक चिलम जाने भला।
तो बाबा अभी भी चीलम में से पीते हैं और उस समय भी पी रहे थे।
अभी भी चिलम पीते हैं, अभी भी गांजा पीते हैं। हाँ, अभी भी जब तक नहीं कहिएगा तब तक गोड़ ऊपर मुड़ी नीचे कर देंगे।
हम्म,
तो उम्र अनुसार का सर माया लगता है, हम लोग तो कहते हैं कि बाबा ऐसा मत करिए।
हम्म,
हाँ, घंटों रख देते हैं गोड़ ऊपर मुड़ी नीचे सर।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ,
हालांकि यही गोपालगंज की धरती है जहां से माता रानी थावे वाली माँ आती है, बिलोंग करती है और माँ को रहसू भगत बुला दिए थे। ठीक वैसे ही एक भगत है, इनके बारे में जोगी बाबा, क्या नाम है इनका?
जोगी बाबा, जोगी।
जोगी बाबा हैं। और आप
आज सात दिन से बिना खाए हुए ऐसे लटके हुए हैं, बिना खाए पिए हवा पे और छाती पे जई रोपे हैं। ऐसा मैंने आज तक नहीं देखा, कहीं भी नहीं।
कहीं भी नहीं। अब बाबा एक बार पानी में भी डूबे थे।
हाँ, इनार में।
कितने
बाबा बहुत दिन से करतानी ऐसन कहीं केहू नइखे देखले जे बाबा का छाती पर जई रोपाइल बा आ हवा में टंगाइल बानी।
हवा में टांगा।